इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Kicklac Oral Solution एक प्रकार की चीनी है जिसका उपयोग कब्ज के इलाज के लिए किया जाता है। यह एक रेचक के रूप में जाना जाता है और आपके आंत्र में पानी खींचकर आपके मल को आसानी से पारित कर देता है। इसका उपयोग यकृत एन्सेफेलोपैथी यानी कि यकृत की बीमारी के कारण भ्रम, कपकपी, चेतना के स्तर में कमी के इलाज के लिए भी किया जाता है। Kicklac Oral Solution का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। आपको यह दवा अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लेनी चाहिए। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए नियमित रूप से इस दवा का प्रयोग करें और इसे प्रत्येक दिन एक ही समय पर लेने का प्रयास करें। आपकी खुराक कितनी अच्छी तरह काम कर रही है इसके आधार पर ऊपर या नीचे जा सकती है। आपकी सलाह से अधिक न लें और यदि आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं तो इसकी भरपाई के लिए एक अतिरिक्त खुराक न लें। इस दवा को काम करने में कम से कम 48 घंटे लगते हैं। अपने डॉक्टर से बात करें अगर आपको तीन दिनों के बाद भी कब्ज है। सबसे आम दुष्प्रभाव मतली और उल्टी हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और कुछ दिनों के बाद चले जाते हैं। कभी कभी लोग गंभीर दस्त और इलेक्ट्रोलाइट असंतुलन सहित गंभीर दुष्प्रभाव विकसित करते हैं। अगर आपको इनमें से कोई भी दिखाई दे तो तुरंत अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको मधुमेह है या यदि आप दूध शर्करा यानी कि लैक्टोज असहिष्णु को पचा नहीं पा रहे हैं। यदि आप लंबे समय तक इस दवा का उपयोग करते हैं तो आपका डॉक्टर आपको खनिज स्तर यानी कि जैसे पोटेशियम और सोडियम की जांच के लिए कभी-कभी रक्त परीक्षण करवाना चाहता है। इस दवा को लेते समय अन्य रेचक दवाएं न लें और अपने डॉक्टर से जांच लें कि क्या आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।